गाइस मेरे पास है दो कमाल के डिवाइस, OPPO A78 5G और दूसरा जो फोन है OnePlus Nord CE 2 Lite। दोनों फोन का प्राइस लगभग सेम है और लगभग सेम स्पेसिफिकेशन के साथ दोनों फोन आ रहा है, इसलिए बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज है ये दोनों फोन लेकर। चलिए दोस्तों, आपका कंफ्यूजन इस वीडियो में क्लियर कर देता हूं और मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाऊंगा किसका डिस्प्ले अच्छा रहने वाला है, किसमें आप अच्छी तरीके से गेम खेल सकते हो और किसका कैमरा क्वालिटी सबसे अच्छा रहने वाला है, क्योंकि कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो कंपैरिजन शुरुआत करता हूँ दोनों फोन की डिस्प्ले से। अब भी शुरुआत कर दीजिए इस वीडियो को लाइक करके। अगर आप मूवी या वीडियो ज्यादा देखते हो तो आपके लिए परफेक्ट डिस्प्ले ऑफर कर रहा है OnePlus, क्योंकि ये जो फोन आता है 6.59 inch full HD plus IPS LCD panel के साथ, और ओप्पो का फोन आता है 6.56 inch HD plus IPS LCD panel के साथ। आपको दोनों फोन की रिफ्रेश रेट में भी डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। ओप्पो के अंदर रहने वाला है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और OnePlus का फोन आता है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ। ऐसे भी आप OnePlus में फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो। जब इस फोन में मूवी या वीडियो देखोगे, देखने का जो मजा है वो नेक्स्ट लेवल रहने वाला है। जैसे डिस्प्ले में विनर रहने वाला है OnePlus, यहाँ पर परफॉर्मेंस में भी विनर रहने वाला है OnePlus, क्योंकि जो फोन आता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की तरफ से 695 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है और इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.2 गीगाहर्ट्ज पे। ओप्पो का फोन आता है मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से 700 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 7 नैनोमीटर पर बना हुआ है और इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.2 गीगाहर्ट्ज में। दोनों फोन का अंतुतु स्कोर आप यहाँ पर देख सकते हो कितना ज्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। जैसे अंतुतु स्कोर में डिफरेंस रहने वाला है तो यहाँ पर परफॉर्मेंस में भी आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। अगर आप फ्री फायर या बीजीएमआई जैसा गेम खेलते हो तो आपके लिए परफेक्ट फोन रहने वाला है OnePlus। OnePlus में आप PUBG मोबाइल या बीजीएमआई जैसा गेम को 40 FPS में खेल सकते हो। इसमें जायरो मस्त देखने को मिल जाएगा, स्क्रीन रिकॉर्ड करके आप आराम से खेल सकते हो। यहाँ पर हीटिंग का इशू आपको नहीं देखने को मिलेगा। अगर आप गेमर हो, उसी के साथ साथ आप फोन को थोड़ा हेवी में यूज करते हो तो आपके लिए परफेक्ट फोन रहने वाला है OnePlus Nord CE 2 Lite। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं किसका कैमरा क्वालिटी सबसे अच्छा रहने वाला है। ऐसे भी ओप्पो का फोन आता है पीछे की तरफ डुअल कैमरा सेटअप के साथ। इसका जो प्राइमरी सेंसर रहने वाला है 50 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। OnePlus का फोन आता है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ। इसका जो प्राइमरी सेंसर है 64 मेगापिक्सल, 2 2 करके दो सेंसर रहने वाला है। आप दोनों फोन की बैक कैमरा से फुल एचडी में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। चलिए दोस्तों, पहला वीडियो सैंपल देख लेते हैं।
वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है फुल एच डी थर्टी एफपीएस में। तो कौन सा फ़ोन में अच्छा स्टेबलाइजेशन आ रहा है आप यहाँ पर पहला देख सकते हो। और यहाँ पर कलर कंट्रास्ट और यहाँ पर आप ऑटो फोकस भी देख लीजिए। साउंड को मैं स्विच करके सुनाऊंगा कौन सा फ़ोन में अच्छा ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है, इसका भी आपको आइडिया लग जाएगा।
आपने तो वीडियो सैंपल देख लिया, अगर आपको अभी तक पता नहीं चल रहा है किसका कैमरा क्वालिटी अच्छा है, चलिए दोस्तों कुछ फोटो के जरिए मैं आपको समझाने के लिए कोशिश करता हूँ किसका कैमरा क्वालिटी अच्छा रहने वाला है।
तो आप यहाँ पर देख सकते हो दोनों फोन बढ़िया फोटो खींचता है। तो दोनों फोन की मेगापिक्सल के हिसाब से यहाँ पर डिटेलिंग आपको लाजवाब देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर थोड़ी सी डिफरेंस रहने वाला है दोनों फोन की कलर टोन में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ओप्पो की फोन में आपको व्हाइट कलर का टोन जो है ज्यादा देखने को मिल जाएगा, OnePlus के अंदर येलो कलर का टोन जो है थोड़ी सी ज्यादा देखने को मिल जाएगा। दोनों फोन डायनामिक रेंज को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। ऑटो फोकस में दोनों फोन में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। और अब डिसाइड करिए आपके हिसाब से कौन सा फोन का कैमरा सबसे अच्छा हो रहा है। ऐसे भी सेल्फी कैमरा की तरफ देखा जाए यहाँ पर मेगापिक्सल में बहुत ज्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। जैसे कि OnePlus का फोन आता है 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ और ओप्पो का फोन आता है 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ। तो यहाँ पर आप वीडियो सैंपल देख सकते हो, मेगापिक्सल में जैसे डिफरेंस रहने वाला है क्वालिटी में भी आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल मुझे वीडियो के मामले में OnePlus का कैमरा सबसे अच्छा लगा है। तो यहाँ पर आप फोटो भी देख सकते हो, दोनों फोटो में मेगापिक्सल के हिसाब से डिटेलिंग आपको लाजवाब देखने को मिल जाएगा। लेकिन ये स्किन टोन की कलर की तरफ देखा जाए मुझे OnePlus का फोन जो है सबसे अच्छा लगा है। ये जो फोन है बहुत ही अच्छा डिटेलिंग के साथ आता है क्योंकि इसमें मेगापिक्सल ज्यादा रहने वाला है। और पोर्ट्रेट मोड की तरफ देखा जाए दोनों फोन बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है और एज डिटेक्शन भी दोनों फोन के अंदर अच्छा देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल मुझे रियर कैमरा और सेल्फी कैमरा OnePlus का अच्छा लगा है। तो आपको क्या लग रहा है आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं दोनों फोन की डिजाइन के बारे में। देखो डिजाइन सबकी अलग अलग चॉइस रहता है। मुझे डिजाइन में सचमुच ओप्पो का फोन जो है सबसे अच्छा लगा है क्योंकि ये जो फोन है देखने में काफी खूबसूरत है। स्पेशली फॉर इसके पीछे की तरफ देखा जाए तो इसका जो फ्रेम है वो पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, पीछे की तरफ भी पॉलीकार्बोनेट रहने वाला है। लेकिन इसके कैमरा पैनल के आसपास में जो डिजाइन रखा है वो एक यूनिक डिजाइन रहने वाला है जो देखने में काफी खूबसूरत भी लगता है। लेकिन यार इसमें साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर रहने वाला है। फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए वाटर ड्रॉप नॉच है डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन इसमें आपको छोटा देखने को मिल जाएगा। अगर इसमें पंच होल डिस्प्ले रहता तो और भी अच्छा होता यहाँ पर डिजाइन में। लेकिन यार OnePlus का डिजाइन भी इतना बुरा नहीं है। फोन देखने में काफी खूबसूरत है, पतला है, हल्का है, हाथों में कंफर्टेबल फील देता है। और इसका जो फ्रेम है पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, पीछे की तरफ भी पॉलीकार्बोनेट रहने वाला है। इसमें फिंगरप्रिंट का निशान वगैरह इतना जल्दी नहीं आता है। लेकिन ये जो फोन आता है साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ जो बहुत ही फास्ट भी रहने वाला है। लेफ्ट साइड कॉर्नर पर है पंच होल डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन इसमें आपको छोटा देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं दोनों फोन की अदर स्पेसिफिकेशन के बारे में। ओप्पो का फोन आता है एंड्रॉइड 13 के साथ और इसमें कलर ओएस देखने को मिल जाएगा। OnePlus का फोन आता है एंड्रॉइड 12 के साथ, ऑब्वियसली इस फोन में एंड्रॉइड 13 का अपडेट मिल जाएगा। और ये जो फोन आता है ऑक्सीजन ओएस 12 के साथ। अगर आपको बेस्ट ओएस फोन चाहिए तो आपको जाना चाहिए OnePlus के अंदर, क्योंकि इसके ओएस में एड्स फ्री रहने वाला है और बग्स फ्री भी रहने वाला है। ऐसे भी दोनों फोन 5G phone है, मल्टीपल 5G bands के साथ दोनों फोन आता है। दोनों फोन में आप SD कार्ड को यूज कर सकते हो। 3.5 mm ऑडियो जैक रहने वाला है दोनों फोन में। दोनों फोन आता है गूगल डायलर के साथ सारे लेवल आपको दोनों फोन में विद इन लिमिट देखने को मिल जाएगा। हैप्टिक फीडबैक दोनों फोन के अंदर मस्त रहने वाला है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं दोनों फोन की स्टोरेज के बारे में। ओप्पो के अंदर एक ही वेरिएंट स्टोरेज रहने वाला है, eight G B one twenty eight G वाला वेरिएंट, और वन प्लस का बेस वेरिएंट रहने वाला है six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट, और इसमें eight G B one twenty eight G वाला वेरिएंट भी रहने वाला है। दोनों फोन आता है L P D D R four X RAM के साथ और दोनों फोन में U F S two point two का स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाएगा। ऑब्वियसली अभी के टाइम में जो ट्रेंड चल रहा है वर्चुअल रैम दोनों फोन में आपको देखने को मिल जाएगा। हाँ मुझे पता है आप लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो दोनों फोन की Battery बैकअप लेकर, क्योंकि दोनों फोन आता है five thousand M H battery के साथ और दोनों फोन में रहने वाला है इनबॉक्स थर्टी थ्री वाट का एडेप्टर। दोनों फोन में Battery बैकअप लगभग सेम देखने को मिल जाएगा। Battery बैकअप के मामले में दोनों फोन में इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं रहने वाला है, स्लाइटली बेटर Battery बैकअप के साथ आता है यहाँ पर वन प्लस। चलिए दोस्तों आप बात करते हैं दोनों फोन से कौन सा फोन आपको परचेस करना चाहिए और कौन सा फोन को टाटा बाय बाय करना चाहिए। देखो यार दोनों फोन का जो प्राइस है वो लगभग तो सेम रहने वाला है, लेकिन आपको डिसाइड करना होगा कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है। ओवरऑल दोस्तों मैं तो कहने वाला हूँ आप वन प्लस का फोन परचेस कर लीजिए। ये जो फोन है भाई बहुत ही अच्छा सा स्पेसिफिकेशन के साथ आ रहा है, इसमें आप अच्छी तरीके से गेम खेल सकते हो। अगर आप मूवी या वीडियो ज्यादा देखते हो तो आपके लिए जो फोन है परफेक्ट डिस्प्ले ऑफर कर रहा है और इसका कैमरा क्वालिटी भी लाजवाब रहने वाला है। इसमें Battery बैकअप भी आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा और इसका डिजाइन भी मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। तो आपको क्या लग रहा है कौन सा फोन आपके हिसाब से बेस्ट हो रहा है, आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि बहुत सारे दोस्त ओप्पो का फैन भी रहने वाला है। मुझे पूरी उम्मीद है आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर सकते हो, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर आप ज्यादा कंफ्यूज हो OnePlus Nord CE 2 Lite और Redmi Note 12 Pro लेकर, तो आप इस वीडियो को जरूर देख सकते हो।